Good morning all dear students, welcome back to my channel, and today I am going to continue part 9 from Tempest Act 1 and Scene 2. इसका एक पार्ट और होगा, टोटल 10 पार्ट्स होंगे। तो आज हम Part-9 को एक्सप्लेन करेंगे because Act 1 Scene 2, Scene 2 is very long scene, इसलिए इसमें इतना टाइम लग रहा है। आप कंटिन्यू रखिए, इसको देखते रहिए। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें। बेल आइकन को प्रेस करने के बाद आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। Okay, so let's start. यहाँ तक आप लोग देख चुके थे till now that Ariel was fetching Ferdinand. Ferdinand को लेकर आ रहा था Ariel and Ferdinand was following him because of the musical sound. Now you see that Ferdinand is arriving at the cave of Prospero. तो उधर से फर्डिनेंड आ रहा है फॉलो करते हुए प्रोस्पेरो की केव के पास। तो प्रोस्पेरो मिरांडा को दिखाता है, मिरांडा देखो। तो क्या बोलता है, the fringed curtains of thine eye advance, यानी जो तुम्हारे फ्रिंज्ड कर्टन्स हैं, जो बंद पलके हैं, एडवांस मतलब इनको खोलो, अपनी आँखें खोलो, and say what thou seest yond, और मुझे बताओ कि वहाँ सामने, यॉन्ड मतलब जब हम उंगली से इशारा करके बोलते हैं कि वहाँ सामने तुम्हें क्या दिखाई दे रहा है, यानी फर्डिनेंड आता हुआ दिख रहा था। और now you can understand that Miranda is a girl who have not seen so many persons except his father, her father. Prospero को अलावा किसी ने, अ, किसी को देखा नहीं। तो मिरांडा उसको एक घोस्ट ही समझती है, स्पिरिट ही समझती है। तो क्या बोलती है, what is it, a spirit, कि ये भी कोई स्पिरिट है। और बोलती है, Lord how it looks about, believe me sir, it carries a brave form. और बोलती है सर यानी पिताजी, ये कैसी दिख रही है, ये जो फ-, अ, कोई शेप लेकर आया है स्पिरिट, तो ये बहुत ही ब्रेव फॉर्म है, यानी बहुत ही सुंदर रूप बनाकर आई है कोई स्पिरिट, ऐसा लग रहा है मुझे। Because Miranda ने स्पिरिट्स को ही वहाँ पर एक्सपीरियंस किया था कि तरह तरह के स्पिरिट्स अलग-अलग शेप में आती थी, तो उसे लगा कि जो फर्डिनेंड है वो कोई इंसान नहीं है, वो भी एक स्पिरिट है जो एक इंसान की शेप रख के आया है। तो बोलती है बट is a spirit, यानी कहती सुंदर तो बहुत है ये, लेकिन अफसोस की बात कि ये भी एक स्पिरिट है।
तो प्रॉस्पेरो उसे समझाता है, no wench, wench means lady, my girl, it eats and sleeps and has such senses as we have. क्या बोलता है, नहीं नहीं बच्ची, ऐसा कुछ नहीं है। He eats also, he sleeps, जैसे हम सोते हैं, जैसे हम खाते हैं और जैसी हमारी सेंसेस हैं, आँख नाक कान, वैसे ही इसकी भी हैं। This gallant which though ceased was in the wreck. और क्या बोलता है, the gallant means brave person. बोलता है ये जो ब्रेव पर्सन तुमको सामने दिख रहा है, ये भी बेचारा उस शिप रैक में था, यानी वो जहाज़ डूब रहा था उसी में था। And but he is something stained with grief that's beauty's canker. और क्या बोलता है कि स्टेंड विद ग्रीफ है, मतलब वो दुख में गमगीन है, उसे अभी दुख है अपने लोगों के बिछड़ने का, अपने फादर के मरने का। And that's beauty's canker and that's why his beauty is something not proper. कहता है इसलिए उसकी जो ब्यूटी है वो कैंकर हो रही है, मतलब ख़राब हो रही है। ये वैसे बहुत सुंदर है लेकिन अभी दुख में है तो इसकी सुंदरता कम हो रही है। दो माइटेस्ट कॉल हिम, तो आगे क्या बोलती है कि, अ, प्रॉस्पेरो बोलता है तुम उसको बुला सकती हो और जो उसकी एग्जैक्ट कंडीशन है उसके बारे में बताता है। और क्या बोलता है, thou mightest call him a goodly person, and it means you can say that he is a very good person. कहता है वो एक इंसान ही है। अब देखिए यहाँ पर ऑक्सीमोरॉन एक विरोधाभास कॉन्ट्राडिक्शन देखने को मिलता है प्रॉस्पेरो की बातों में। Here he is telling Miranda that Ferdinand is a person, he is a living being, he is a man, but after some time he will say that Ferdinand is a spy, he is a spirit. बाद में मिरांडा को वो समझाता है बेटा ये कोई इंसान नहीं है, ये स्पिरिट है, ये जासूस है, हमसे हमारा आइलैंड छीनने के लिए आया है। तो वो कब कहेगा, जब फर्डिनेंड और मिरांडा में अट्रैक्शन होने लगेगा और वो दूर करना चाहता है। तो क्या बोलता है, he has lost his fellows, uh, fellows and strays about to find them. कहता है कि इसके सारे साथी बिछड़ गए हैं, खो गए हैं और वो स्ट्रे कर रहा है, भटक रहा है उनको ढूँढने के लिए। Now Miranda says, I might call him a thing divine. She says that this shape is really a divine thing. कहती है कि ये तो बिल्कुल ऐसी लग रही कि स्वर्ग से उतरा हो, आसमान से उतरा हो। For nothing natural I ever saw so noble, क्योंकि नेचुरल चीज़ें तो मैंने कभी भी इतने सुंदर देखे ही नहीं, क्योंकि उसने कैलिबन को देखा, एरियल को देखा, अदर स्पिरिट्स को देखा, बट किसी इतने सुंदर इंसान को नहीं देखा। तो क्या समझती है कि ऐसा लग रहा है कि ज़रूर आसमान से उतरा है ये, क्योंकि नेचर में तो ये चीज़ें हमने कभी देखी नहीं है, इतनी अच्छी चीज़ें, सुंदर इंसान। अब देखिए प्रॉस्पेरो सोचता है, उधर फर्डिनेंड प्रॉस, अ, मिरांडा एक दूसरे को देख रहे हैं और प्रॉस्पेरो अपने अकेले में क्या सोचता है, it goes on, it goes on, कहता है ये देखो चालू हो गया है, चल रहा है, आई सी, और मुझे समझ में आ रहा है। As my soul prompts it, यानी जैसी मेरी आत्मा चाहती है, जैसा मेरा मन चाहता है, वैसा ही सब कुछ चल रहा है। Spirit, fine spirit, I will free thee within two days for this. तो यहाँ पर इट गोज ऑन किसके लिए बोलता है? He speaks for the love and attraction between Ferdinand and Miranda. वो ये देखता है कि फर्डिनेंड एंड मिरांडा के बीच में एक लव का जो बॉन्ड है वो क्रिएट हो रहा है, तो इससे वो खुश हो जाता है, कहता है जैसा मैं चाहता हूँ सब कुछ वैसा ही हो रहा है। और एरियल से बोलता है स्पिरिट तुमने बहुत अच्छा काम किया है फर्डिनेंड मिरांडा को मिला के, और इस काम के लिए मैं तुम्हें दो दिन बाद फ्री कर दूंगा। तो इधर फर्डिनेंड अब मिरांडा को देखता है और क्या बोलता है, most sure the goddess on whom these airs attend. क्या बोलता है, मोस्ट श्योर यानी मैं श्योर हूँ, मुझे यकीन हो गया है कि ये जो म्यूज़िक प्ले हो रहा था, एयर्स अटेंड मतलब जो म्यूज़िक प्ले हो रहा था वो इसी गॉडेस के लिए हो रहा था। Because when Ariel started playing music near Ferdinand, then Ferdinand thought that this music is being played for any god और गॉडेस ऑफ the island. कहता है कि किसी देवी देवता के लिए म्यूज़िक प्ले हो रहा है, तो सचमुच में ये देवी वही है। मिरांडा को देखकर ये बोलता है और क्या बोलता है, vouchsafe my prayer. Vouchsafe my prayer यानी मेरी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करो। और वो रिक्वेस्ट क्या थी, वो, अ, मिरांडा से बोलता है, may know if you remain upon this island, यानी मैं ये जानना चाहता हूँ कि क्या तुम इसी आइलैंड पर रहती हो, and that you will some good instruction give, और क्या तुम मुझे भी कुछ इंस्ट्रक्शंस दे, दे सकती हो, मुझे गाइड कर सकती हो कि इस आइलैंड पर मुझे कैसे रहना है। बिकॉज वो एक अलग कंट्री से आया था और एक आइलैंड पर आया था, दूसरे आइलैंड पर, तो सोचता है कि मुझे भी अगर यहाँ रहना पड़े तो कैसे रहूँ, वो भी मुझे गाइड कर देना, और मुझे ये बता दो क्या तुम इसी आइलैंड पर रहती हो। और वो दिया है, क्या बोलता है, how I may bear me here, it means मैं अपने आप को यहाँ पर कैसे रखूँ, कैसे रहूँ। My prime request which I do last pronounce is you wonder. और क्या बोलता है, मेरी जो सबसे बड़ी रिक्वेस्ट है, जो अभी अभी मैंने थोड़ी देर पहले, लास्ट प्रोनाउंस मीन थोड़ी थोड़ी, अ, देर पहले जो मैंने बात कही थी, इज़ ओ यू वंडर, कहता है कि तुम एकदम, अ, मार्वलस हो, बहुत वंडरफुल हो, तो मेरी रिक्वेस्ट ये है, मुझे ये बता दो, if you be maid और नो, यानी क्या तुम कोई लड़की हो या नहीं हो।
यानी वो सोचता है कि ऐसा लग रहा है ये इतनी सुंदर जो है वो ज़रूर कोई स्पिरिट है, कोई देवी है जो स्वर्ग से आई है, इस ज़मीन से तो बिलोंग करती हुई दिखाई नहीं देती है। यानी दोनों एक दूसरे के लिए सोच रहे हैं कि ये स्वर्ग से उतरा है, वो कह रहा है वो स्वर्ग से उतरी है, तो ये सब क्या है, अट्रैक्शन है। तो मिरांडा क्या बोलती है, no wonder sir but certainly a maid. कहती है कि नहीं नहीं, मैं कोई वंडर नहीं हूँ, वंडरफुल लेडी नहीं हूँ मैं, मैं एक जस्ट मामूली सी लड़की हूँ, मैं एक बस मेड हूँ। तो फर्डिनेंड क्या बोलता है, my language heavens, I am the best of them that speak this speech. अब देखिए यहाँ पर मिरांडा, मिरांडा ज़्यादा लोगों से मिली जुली नहीं, वो सिर्फ जितना भी सीखा उसने वो अपने फादर प्रॉस्पेरो से सीखा। तो उसकी लैंग्वेज में एंड एक ऐसे इंसान की लैंग्वेज में जो बहुत सारे लोगों के बीच में रहता है, कुछ तो डिफरेंस होगा। तो मिरांडा जब बोलना स्टार्ट करती है तो फर्डिनेंड कहता है ये कैसे बोल रही कि मैं तो बहुत अच्छा बोलता हूँ। और क्या बोलता है, my language heavens I am the best of them that speak this speech, कि यानी ये लैंग्वेज बोलने वालों में तो मैं बहुत अच्छा बोल रहा हूँ यहाँ पर। Were I but where it is spoken, और क्या बोलता है शायद were I but where it is spoken मतलब काश मैं वहीं होता जहाँ पर मेरी लैंग्वेज बोली जाती है। It means मैं तो नेपल्स में ही होता काश, तो अच्छा होता। तो प्रॉस्पेरो बोलता how the best. Prospero बोलता तुम और सबसे बेस्ट हो कैसे, यानी तुम ये गप मार रहे हो कि मैं सबसे अच्छा बोलता हूँ कैसे। What wert thou if the king of Naples heard thee, और क्या बोलता है तुम्हारा क्या होगा अगर नेपल्स के राजा ने ये सुन लिया कि कोई आदमी ये कह रहा है कि मैं सबसे अच्छा बोलता हूँ, तो कहता है ये बताओ नेपाल के राजा को अच्छा नहीं लगेगा क्या, मतलब उसको बुरा नहीं लगेगा क्या। तो फर्डिनेंड उसकी बात का जवाब देता है और क्या बोलता है, a single thing as I am now that wonders to hear thee speak of Naples. He says that I am here and a single thing you speak about Naples, कि ये बड़ी हैरानी की बात है, वंडर की बात है कि तुम यहाँ पर नेपल्स की बात कर रहे हो, तुम नेपल्स को कैसे जानते हो। और क्या बोलता है, he does hear me and that he does I weep. और क्या बोलता है, ही डज हियर मी यानी मेरे पिता ज़रूर मेरी आवाज़ को सुनते होंगे और वो पिता मेरे सुनते होंगे जिसके लिए मैं रो रहा हूँ। यानी उसे लगा कि अलोंजो डूब के मर चुका है।
My self am Naples, और क्या बोलता है, मैं अब खुद ही नेपल का राजा हूँ, क्योंकि फादर तो अब गए। Who with mine eyes never since at ebb beheld the king my father wrecked. और क्या बोलता है, because who with mine eyes यानी जिसको मैंने अपनी आंखों से देखा, never since at ebb, ebb means जो तूफान था पानी का, बिहेल्ड मीन्स देखा अपने फादर को डूबते हुए। कहता है क्योंकि अरे मेरे फादर को तो मैंने डूबते हुए देखा था, तो इस आइलैंड पर ही हैं वो और मेरी बात को सुनते होंगे, और जब वो मर चुके हैं तो मैं ही नेपल्स हूँ, मैं ही नेपल्स का राजा हूँ। तो मिरांडा बोलती है अलैक फॉर मर्सी, यानी जैसे कोई मरने की खबर न्यूज़ सुनता है तो कहता है अरे बड़े अफसोस की बात है, तो मिरांडा भी उसके लिए मर्सी शो करती है फर्डिनेंड के लिए। तो फर्डिनेंड क्या बोलता है, yes faith, yes faith means in reality, and all his lords the Duke of Milan and his brave son being twain. क्या बोलता है, उसके सभी लॉर्ड मर गए, मिलान का ड्यूक वो भी मर गया, और उसका ब्रेव सन, शायद यहाँ पर उसका कोई नाम तो मेंशन नहीं हुआ है एंटोनियो के बेटे का, बट यहाँ पर फर्डिनेंड क्लियर करता है कि शायद मिलान के राजा यानी एंटोनियो का भी कोई बेटा था। तो कहता सब के सब डूब के मर गए, कोई नहीं बचा। तो जब फर्डिनेंड ये बात बोलता है कि मिलान का राजा, तो प्रॉस्पेरो बोलता है तुझे पता ही नहीं है बेवकूफ़ कि मिलान का राजा तो मैं हूँ असली वाला। तो प्रॉस्पेरो क्या सोचता है असाइड यानी अकेले में, the Duke of Milan and his more brave daughter could control thee if not were fit to do it. क्या बोलता है, मिलान का राजा और उसकी बेटी तो वे कंट्रोल कर सकते हैं अभी, अगर काश तुम इस लायक होते। It were fit to do यानी काश तुम इस हालत में होते, because Ferdinand तो बहुत दुखी था। तो क्या बोलता है, तुम खुद ही दुखी हो तो हम क्या करें तुम्हारा। कहता है मिलान के राजा तो हम हैं और हमारी बेटी राजकुमारी है, तुम किसकी बात कर रहे हो। At the first sight they have changed eyes. और क्या बोलता है अपने मन ही मन में, यानी पहली मुलाकात में दोनों की निगाहें आपस में मिल गईं, दोनों एक दूसरे को चाहने लगे। Delicate Ariel, I will set thee free for this. और क्या बोलता है, ये तो बहुत अच्छी बात है। It means Prospero is very happy to see that Ferdinand and Miranda start loving each other, but he does not want that their attraction must be so faster. वो चाहता है कि इतना तेज सब कुछ नहीं होना चाहिए। तो कहता है एरियल तुमने बहुत अच्छा काम किया है, मैं तुम्हें फ्री कर दूंगा, आज़ाद कर दूंगा।
अब वो टर्न होता है फर्डिनेंड की तरफ और क्या बोलता है, a word good sir. A word means बातचीत करते हैं, सर ज़रा थोड़ी मुझसे बातचीत करो। ये फर्डिनेंड से बोलता है प्रॉस्पेरो और क्या बोलता है, I fear you have done yourself some wrong. कहता है मुझे ऐसा लग रहा है कि तुमने कुछ ना कुछ गलत किया है और थोड़ी बात करो मुझसे। तो मिरांडा अब सोच रही है यहाँ पर प्रॉस्पेरो का एकदम माइंड कैसे चेंज हो गया, अब तक तो प्रॉस्पेरो ठीक था, यानी फर्डिनेंड की इतनी तारीफ़ कर रहा था। अभी भी मिरांडा एंड फर्डिनेंड ने एक दूसरे का नाम नहीं पूछा है, ठीक है, वो अभी नेम से अननोन है। तो मिरांडा ये सोचती है why speaks my father so ungently, यानी मेरे फादर को क्या हो गया, ये इतना अनजेंटली बात क्यों कर रहे हैं। This is the third man that ever I saw. और क्या बोलती है, ये ऐसा तीसरा इंसान है जिसको मैंने देखा है। तीसरा इंसान, it means Prospero और दूसरी मिरांडा और तीसरा कैलिबन। बट कैलिबन को यहाँ पर वो काउंट नहीं करती है because he is not a total human. तो क्या बोलती है, तीसरा इंसान है जिसको मैंने पहली बार देखा है, that ever I sighed for, और ऐसा पहला इंसान है जिसके लिए मैं कुछ फील करती हूँ। साइड फॉर मतलब मैं इसके लिए कुछ फील कर रही हूँ। Pity move my father to be inclined my way. और बोलती है काश पिटी यानी रहम और दया मेरे फादर के अंदर आ जाए और वो भी वैसे ही सोचें जैसे मैं सोचती हूँ, वो मेरे रास्ते में ना आए जैसा मैं चाहता हूँ वैसे ही वो इंक्लाइंड हो जाए। तो फर्डिनेंड मिरांडा से बोलता है, अब प्रॉस्पेरो ने बुलाया फर्डिनेंड को, फर्डिनेंड मुझसे बात करो, बट फर्डिनेंड उसकी बात पे ध्यान नहीं देता है, डायरेक्टली मिरांडा से बात करता है और क्या बोलता है, oh if a virgin and your affection not gone forth I will make you the queen of Naples. और क्या बोलता है, अगर आप अभी तक कुंवारी हैं और आपका दिल अभी तक किसी पर नहीं आया है, मतलब अफेक्शन आपका किसी के लिए नहीं हुआ है, तो मैं तुम्हें नेपल्स की क्वीन बनाऊंगा, नेपल्स की रानी बनाऊंगा। अब डायरेक्टली प्रपोज कर दिया उन्होंने फर्डिनेंड को मिरांडा को, और बिल्कुल उसके सामने, प्रॉस्पेरो के सामने। तो प्रॉस्पेरो से रोकता है, कहता है सॉफ्ट सर, कहता है रुको ज़रा, थोड़ा सब्र करो, वन वर्ड मोर, कहता है थोड़ी बातचीत तो कर लें हम आपस में, उसके बाद देखना। तो अब अलग में सोचता है, they are both in eather's powers, कहता है बिल्कुल एक दूसरे में खो चुके हैं ये लोग। ईदर्स पावर्स मतलब दूसरे के इमोशंस में। But this swift business I must uneasy make. और क्या बोलता है, ये जो स्विफ्ट तेज़ी से इनके बीच में जो अट्रैक्शन बढ़ रहा है उसको मैं अनईजी करूँगा। अनईजी मतलब थोड़ा टफ करूँगा। Make lest too light कहता है क्योंकि अगर आसानी से इंसान को चीज़ हासिल हो जाती है तो उसकी वैल्यू नहीं करता है, उसकी कद्र भूल जाता है। तो क्या बोलता है, lest too light winning, too light winning make the prize light, यानी इंसान आसानी से जीत जाता है तो वो प्राइज़ की वैल्यू नहीं करता है। तो फर्डिनेंड से बोलता है one word more, I charge thee that thou attend me. Ferdinand तो प्रॉस्पेरो की बात सुनने को तैयार ही नहीं है, वो इतना खो गया है मिरांडा में। तो वो क्या बोलता है, मुझसे बात करो, मैं तुम्हें बुला रहा हूँ इधर, मेरी बात सुनो। Thou dost here usurp the name thou owest not. अब देखो क्या बोल रहा है यहाँ पर, उसने अपना गेम चालू कर दिया प्रॉस्पेरो ने। क्या बोलता है, तुमने उस नाम को भी असर्प कर लिया जो तुम्हारा है ही नहीं, यानी तुम एक बहरूपिया हो, किसी और का नाम और किसी और का रूप बनाकर तुम यहाँ पर आ गए हो। And hast put thyself upon this island as a spy to win it from me. क्या बोलता है, तुम यहाँ पर आए हो इस आइलैंड पर एक जासूस बनकर, जिससे कि मेरा आइलैंड तुम इस, मुझसे छीन सको। और क्या बोलता है, द लॉर्ड ऑन इट, यानी मैं हूँ इस आइलैंड का मालिक, इसका ओनर, तो तुम ऐसा नहीं कर सकते। तो ना तो वो एक स्पाई था ना कोई स्पिरिट था, बट यहाँ पर प्रॉस्पेरो मिरांडा को शो करना चाहता है कि ये बहरूपिया है, यानी उन दोनों का अट्रैक्शन इतनी तेज़ी से ना हो। तो फर्डिनेंड क्या बोलता है, no as I am a man, कहता है नहीं नहीं मैं तो इंसान ही हूँ, तो मैं क्या जासूसी करूँगा और क्या किसी का भेष बदल कर आऊँगा। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, next time we will continue from here कि फर्डिनेंड का आगे रिप्लाई क्या होता है। एंड फर्डिनेंड प्रॉस्पेरो में फ़ाइट के लिए भी सीन क्रिएट होता है, बट वहाँ पर एरियल की हेल्प से वो फर्डिनेंड को जाम कर देता है और कहता है तुम डरपोक हो। Okay, so now this is only here, thanks for watching.